जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, पूजा पाठ बहुत करते हो लेकिन अपने घर के मंदिर में ये एक काम नहीं करते, जिसकी वजह से आपके देवी देवता माँ काली आपके पास नहीं आते हैं। जी हाँ भक्तों, जो जो काली माँ के भक्त हैं ये वीडियो उनके लिए भी है, जो अन्य देवी देवता के भक्त हैं ये वीडियो उनके लिए भी है। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा कार्य बताने जा रही हूँ जो कि हर भक्तों को करना चाहिए। समझ लीजिए, जब तक आप ये कार्य नहीं करेंगे अपने घर के मंदिर में, तब तक आपके पास कोई भी देवी देवता भगवान नहीं आ सकता। जी हाँ, आप गलती खुद करते हो, फिर उसके बाद अपने देवी देवता माँ काली को बुलाते रह जाते हो, लेकिन माता आपके पास आती ही नहीं है। फिर क्या करते हो, थोड़े दिन पूजा करते हो, फिर उसके बाद नाराज़गी होके माता से उसे छोड़ देते हो। तो वही माँ काली की गलती नहीं है, ना किसी और देवी देवता की गलती है। गलती है तो सिर्फ आपकी खुद की गलती है। जितनी आप पूजा पाठ मंत्र जाप कर रहे हैं वो सब कुछ सही है, उनमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन जब घर के मंदिर में आप ये एक काम नहीं करेंगे तो आपके घर में कैसे कोई देवी देवता आएगा? आपके बुलाने से कैसे कोई देवी देवता आ जाएगा? नहीं आ पाएगा। तो इसीलिए माँ काली के भक्तों को और अन्य देवी देवता के भक्तों को ये एक काम ज़रूर करना चाहिए। इसी कार्य को करने से शक्तियाँ हमारे पास बुलाने से आती हैं। तो मैं आप लोगों को पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी, पर बताने से पहले मैं आप सभी भक्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट भी कर लेना, ताकि जो भी न्यू वीडियो हमारी आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। और आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आप लास्ट तक देखेंगे तभी तो आपकी समझ में आएगा, अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखेंगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला है। तो देखिए, पूजा पाठ आप बहुत करते हो लेकिन ये काम नहीं करते, जिसकी वजह से आपके घर में, मतलब घर के मंदिर में कोई भी देवी देवता नहीं आता, आपके बुलाने से भी कोई देवी देवता नहीं आता। तो गलती कौन कर रहा है? आप खुद कर रहे हो। तो जितने भी लोग पूजा पाठ की नई शुरुआत करते हैं तो उनको भी ये कार्य करना चाहिए, और जो काफ़ी समय से करते आ रहे हैं उनको भी जल्दी से ये कार्य कर लेना चाहिए। तो देखिए, मैं आपको बता देती हूँ आपको इस कार्य को कैसे करना है। तो हमेशा ये बात जानिए कि जब आप अपने घर में मंदिर बनाते हो, ठीक है, माता की मूर्ति, तस्वीरें, देवी देवताओं की, भगवान की लाकर विराजमान करते हो, तो आपको मंदिर में एक गुल्लक रखनी चाहिए। गुल्लक जिसमें कि पैसा डालते हैं। जो माता के मंदिरों में बड़े-बड़े मंदिर जो होते हैं वहाँ दान पात्र होता है, जैसे वहाँ आपको अपने घर के मंदिर में छोटी सी गुल्लक रखनी चाहिए।
और उस गुल्लक के अंदर आपको कुछ चीज़ें हैं जो माँ काली के नाम से रखनी चाहिए। अगर आप अपने देवी देवता के नाम से रखेंगे तो आपको भी उस देवी देवता की शक्ति प्राप्त होगी जिसको आप बुलाना चाहते हैं, जिसको चाहते हैं कि ये देवी देवता हमारे बुलाने से आए, हमारे मंदिर में वास करे। तो यहाँ पे मैं माँ काली के भक्तों को बता रही हूँ, अन्य आप किसी देवी देवता के और के भक्त हैं तो आप अपने देवी देवता के नाम से यही कार्य करेंगे। ठीक है, अब आपको अपने मंदिर में गुल्लक रखनी चाहिए और गुल्लक के अंदर माँ काली की प्रिय चीज़ें डालनी चाहिए। जैसे कि पहली चीज़ में आपको एक साबुत सुपारी लेनी है, ठीक है। दूसरी चीज़ में आपको एक लेना है जायफल। तीसरी चीज़ में आप लोगों को लेनी है दो लौंग और चौथी चीज़ में आपको लेना है एक बतासा और पांचवी चीज़ में आप लोगों को लेने हैं थोड़े से काले तिल और पीली सरसों। और छठवीं चीज़ में आप लोगों को लेना है कमल गट्ठे की माला जो होती है उसके मोती आपको लेने हैं पाँच, ठीक है। और सातवीं चीज़ में आप लोगों को लाल सिंदूर की डब्बी लेनी है, ठीक है जी। अब मैंने ये जो आपको सात चीज़ें बताई हैं इन्हीं का आपको इस्तेमाल करना है। सात चीज़ें आपको अपने घर के मंदिर में रखनी चाहिए। अगर आप ये रखना शुरू करेंगे तो आपके घर में वो देवी देवता विराजेगा जिसको आप बुलाना चाहोगे। जैसे माँ काली को बुलाना चाहते हो और काफ़ी समय से बुला भी रहे हो, लेकिन माता काली अभी तक आपके पास आई ही नहीं है, क्योंकि आपने ये कार्य तो करा नहीं जिससे कि देवी देवता आपके बुलाने से आए। ये कार्य करा नहीं तो उसी की वजह से आप कितना भी बुलाते रहो, कितनी पूजा पाठ मंत्र जपते रहो, जब तक ये कार्य नहीं करोगे तब तक देवी देवता आपके पास नहीं आने वाले। तो गलती आप खुद कर रहे हो, यहाँ कोई देवी देवता की गलती नहीं होती है। तो ये चीज़ें आपको अपने मंदिर में रखनी चाहिए, अपने घर के मंदिर में। जिस मंदिर में आप पूजा पाठ करते हो माँ काली की, वहीं पे आपको ये चीज़ें किसी गुल्लक के अंदर रखनी चाहिए। अगर मान लीजिए गुल्लक आपके मंदिर में नहीं है तो आप इसे लाल कपड़े में या फिर काले कपड़े में बांध के भी मंदिर के पास रख सकते हैं। जो आपके घर में माता काली की मूर्ति या तस्वीर जो भी है, वहाँ पर उसके जस्ट सामने ही आपको ये चीज़ रखनी चाहिए। इसी को रखने से फिर उसके बाद जब कोई भी देवी देवता को आप बुलाओगे, जब ये चीज़ें रखोगे तो उसके बाद देखना देवी देवता को बुला के, माँ काली को बुला के, माँ काली आपके पास पाँच मिनट में आएगी, जो पूछोगे सब कुछ बताएगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है और आपकी समझ में आ गया होगा। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव।